Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK Study Info. I hope you are all doing well. एक न्यू जॉब अपडेट निकल कर आ चुकी हैं। J&K social welfare recruitment notification 2022 new out हो चुकी हैं। District Wise Posts हैं, 10th pass 12th pass posts हैं, एमटीएस अकाउंट्स असिस्टेंट, जिनके लिए आपका कोई भी एग्जाम नहीं रहने वाला है, कोई भी फी नहीं रहने वाला है। District Wise ये पोस्ट्स हैं। फ्रेश रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट हो चुकी हैं। सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाली है, एज क्या रहने वाली है। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। और दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, क्या उसके लिए ये नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है या नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे कौन कौन से पोस्ट्स हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जेंडर स्पेशलिस्ट 2 पोस्ट्स टोटल हैं, जिनके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रहने वाली है सोशल वर्क या अदर सोशल डिसिप्लिन में। एज की बात करेंगे मिनिमम आपकी 18 रहने वाली है और मैक्सिमम आपकी 40 इयर्स रहने वाली हैं। साथ में एटलीस्ट 3 इयर्स एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए इस रेलिवेंट फील्ड में। नेक्स्ट पोस्ट है स्पेशलिस्ट इन फाइनेंशियल लिटरेसी, इसके लिए टोटल 1 पोस्ट है, जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है graduate in economics, banking and similar disciplines. इसके लिए सेम आपकी एज क्राइटेरिया रहने वाली है, साथ में एटलीस्ट 3 इयर्स एक्सपीरियंस भी रहने वाली है। नेक्स्ट पोस्ट है अकाउंट्स असिस्टेंट, टोटल पोस्ट 1, जिसके लिए आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए और साथ में आपको डिप्लोमा होना चाहिए अकाउंट्स में। इसी तरह सेम एज क्राइटेरिया रहने वाला है, मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40 इयर्स, और साथ में आपको इसके लिए भी same at least 3 years experience भी होनी चाहिए इस रेलेवेंट फील्ड में। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है DEO for PMMVY work, इसके लिए टोटल 1 पोस्ट है, जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है graduation with working knowledge of computers IT। अगर आपको साथ में कंप्यूटर में नॉलेज है और आपने ग्रेजुएशन की है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो सेम एज रहने वाली है और मिनिमम 3 इयर्स एक्सपीरियंस भी रहने वाली हैं। अब अगर एक्सपीरियंस नहीं होगी तो आपको पॉइंट्स नहीं मिलने वाले हैं, वो भी हम आगे देखेंगे। इसी तरह साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट पोस्ट है एमटीएस, जो टोटल 1 पोस्ट है, जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन 10th रहने वाली है और मिनिमम एज 18 मैक्सिमम 40, इसके लिए आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। इसी तरह अगर सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स फिर कमेंट करते हैं सर जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं होगी क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो अगर हम क्राइटेरिया की बात करेंगे शॉर्ट लिस्टिंग या सिलेक्शन क्राइटेरिया की, ग्रेजुएशन अगर आपके पास है तो 60 पॉइंट्स, प्लस अगर आपको पीजी है तो 20 पॉइंट्स और साथ में एक्सपीरियंस को अलग 10 पॉइंट्स, वाइवा को 10 पॉइंट्स, टोटल 100 पॉइंट्स। अब अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको 10 पॉइंट्स काटे जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसी तरह अगर हम स्पेशलिस्ट की बात करेंगे, जो स्पेशलिस्ट इन फाइनेंशियल लिटरेसी में है, उसके लिए ग्रेजुएशन के लिए 20 पॉइंट्स, पीजी के लिए 20 पॉइंट्स, वही 80 पॉइंट्स बनते हैं। एक्सपीरियंस को 10 पॉइंट्स, वाइवा के लिए 10 पॉइंट्स और टोटल यही 100 मार्क्स बनते हैं। कोई भी रिटन टेस्ट नहीं है, सिर्फ आपका वाइवा और आपकी क्वालिफिकेशन देखी जाएगी। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है उस बेसिस पर भी आपको पॉइंट्स मिलने वाले हैं। इसी तरह अगर हम बात करेंगे एमटीएस पोस्ट्स की, जो 10th पास पोस्ट्स हैं, इसके लिए आपको 90 पॉइंट्स क्वालिफिकेशन को मिलने वाली हैं। अगर आपके पास 10th पास सर्टिफिकेट है तो 90 पॉइंट्स और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सपीरियंस को कोई भी पॉइंट नहीं है। और वाइवा को अगर आपने वाइवा अगर आपका वाइवा अच्छा होगा तो आपको 10 मार्क्स मैक्सिमम मिलने वाले हैं, यही आपके टोटल 100 मार्क्स बनते हैं। कोई भी आपका रिटन एग्जाम नहीं होगा, आप ये देख सकते हो। बात करेंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ लेने हैं। जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स मेंशन किए गए हैं आप नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हो। Domicile certificate, matriculation diploma, experience certificate, ये आपको साथ लेने हैं। और आपको अपना फॉर्म कब तक सबमिट करना है, लास्ट डेट कब है, यहाँ पर आप देख सकते हो बिफोर 20 नवंबर 2022, 20 नवंबर तक आपको अपना फॉर्म सबमिट करना है। फॉर्म कैसे आपको सबमिट करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो आपको ऑफलाइन फॉर्म सबमिट करना है। लोकेशन दी गई है district social welfare officer Rajouri, near old bus stand Rajouri. यहाँ पर आपको पहुंचना है और अपना फॉर्म आपको ऑफलाइन बाय हैंड सबमिट करना है टिल 20 नवंबर 2022। अब कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं? जो भी स्टूडेंट डिस्ट्रिक्ट राजौरी के हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए ये अलग अलग नोटिफिकेशंस निकाली गई हैं। हर किसी डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग नोटिफिकेशन आती है। जैसे कि ऑलरेडी कुछ डिस्ट्रिक्ट्स की नोटिफिकेशन आउट हो चुकी हैं जिनका लास्ट डेट भी हो चुका है और कुछ डिस्ट्रिक्ट्स का अभी फॉर्म फिल हो रहा है। इसी तरह यहाँ पर राजौरी डिस्ट्रिक्ट के लिए ये नोटिफिकेशन आउट हो गई है। अगर हम बात करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म की, वो आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, वो यहाँ पर आप देख सकते हो अटैच किया गया है इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन में। यहाँ से आप इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हो और फिल कर सकते हो अपना फॉर्म। यहाँ पर आप देख सकते हो पर्सनल डिटेल्स आपको फिलअप करनी है और फोटोग्राफ यहाँ पर पेस्ट करना है। उसके बाद आपको by hand district social welfare Rajouri वहां पर आपको ये सबमिट करना है 20 नवंबर 2022 से पहले पहले। ये ऑप्शनल नोटिफिकेशन, ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है, ये लिंक इसकी कमेंट बॉक्स में दी होगी, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो और अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। ये थी न्यू डिस्ट्रिक्ट के लिए न्यू अपडेट। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं अपने इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।